मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री के सीएम का नाम आखिरकार फाइनल हो गया है। बीजेपी ने मोहन यादव का नाम मुख्यमंत्री के लिए चुनकर एक बार फिर से सबको चौंका दिया है। उज्जैन दक्षिण से विधायक मोहन यादव MP के नए मुख्यमंत्री होंगे। वहीं राजेंद्र शुक्ला और जगदीश देवड़ा deputy cm बनेंगे। राजेंद्र शुक्ला मध्य प्रदेश के रीवा से विधायक हैं और विद्य के कद्दावर नेता के तौर पर उन्हें जाना जाता है। बता दें कि राजेंद्र शुक्ला 4 बार कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं। अपने चुनावी करियर में वो अब तक अजय रहे हैं। खास बात है कि वो ऐसे विधायक हैं जिन्हें हर बार चुनाव जीतने पर मंत्री पद मिला है। रीवा विधानसभा क्षेत्र में विधायक राजेंद्र शुक्ला को कद्दावर नेता के तौर पर जाना जाता है। साल 2003 में उन्होंने पहली बार बीजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ा और जीता था। इसके बाद लगातार वो रीवा से चुनाव जीतते आए हैं। साल 2018 में ये चौथी बार और अब 2023 में पांचवी बार विधानसभा चुनाव जीत चुके हैं। MP की deputy cm की कुर्सी पाने वाले राजेंद्र शुक्ला सबसे पहले उमा भारती की सरकार में मंत्री बने। इसके बाद बाबूलाल गौर सरकार में भी उन्हें मंत्री पद मिला। शिवराज सिंह चौहान की सरकार में भी वो राज्य में कैबिनेट मंत्री रहे। बता दें कि वो अब तक 2003, 2008, 2013 और 2023 में मंत्री रह चुके हैं। पॉलिटिकल करियर की बात करें तो 1986 में युवा नेता के तौर पर उन्होंने शुरुआत की। राजेंद्र शुक्ला ने 1998 में विधानसभा चुनाव लड़ा, लेकिन वो कांग्रेस के पुष्पराज सिंह से 1300 से ज्यादा वोटों से हार गए। कब मिला कौन सा मंत्री पद? 2003 में पहली बार रिकॉर्ड वोटों से विधानसभा चुनाव जीतने वाले राजेंद्र शुक्ला को आवास और पर्यावरण राज्य मंत्री यानी कि स्वतंत्र प्रभार का पद दिया गया। 2008 में वो रीवा विधानसभा क्षेत्र में दूसरी बार जीते और इस बार उन्हें ऊर्जा और खनिज संसाधन मंत्री बनाकर मंत्री परिषद में शामिल किया गया। 2013 की बात करें तो मध्य प्रदेश की 14वीं विधानसभा में चुनाव जीतकर आने वाले राजेंद्र शुक्ला को उद्योग नीति और निवेश संवर्धन मंत्री बनाया गया। इसके अलावा उन्होंने जनसंपर्क विभाग भी संभाला। बता दें कि 2018 में MP में कांग्रेस की सरकार बनी थी, लेकिन 2020 में ये सरकार गिर गई थी और एक बार फिर बीजेपी सत्ता में आई। इसके बाद 2023 में राजेंद्र शुक्ला को एक बार फिर यानी कि कुल चौथी बार कैबिनेट में जगह मिली। सोशल मीडिया की बात करें तो Rajendra Shukla social media platform X पर काफी एक्टिव दिखते हैं। राजेंद्र शुक्ला की सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की प्रोफाइल देखें तो पता चलता है कि वो सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहते हैं। उन्हें 69,000 से ज्यादा लोग फॉलो करते हैं। इसी के साथ राजेंद्र शुक्ला की पर्सनल लाइफ की बात करें तो राजेंद्र शुक्ला का जन्म 3 अगस्त 1964 को MP के रीवा में हुआ। उनके पिता भैयालाल शुक्ला कॉन्ट्रैक्टर और समाज सेवी थे। सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले शुक्ला ने गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज रीवा से सिविल इंजीनियरिंग में बैचलर्स की डिग्री ली। 1986 में वो government engineering college student union के अध्यक्ष बन गए थे।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24।